Aaj Ke is video में हम लोग बात करने वाले हैं voter id card को aadhar card ke sath kaise link kare. 1 अगस्त 2022 को voter id card को aadhar card ke sath link karne के लिए ऑनलाइन प्रोसेस चालू हो चुका है। तो इस प्रोसेस को आप ऑनलाइन कैसे करेंगे, अपने mobile से aadhar card को voter id card ke sath kaise link करेंगे, उसके बारे में इस video में हम लोग बात करने वाले हैं। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा जरूर देखिएगा। Voter id card को aadhar card ke sath अपने mobile से ही आप link कर सकते हैं, तो उसके लिए क्या प्रोसेस है वो मैं आपको इस video में बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको लिखना है वोटर हेल्पलाइन। अब यहाँ पर आपके पास अगर ये पहले से ही एप्लीकेशन है तो आपको यहाँ पर उसको अपडेट कर लेना है। अगर अपडेट नहीं मांग रहा तो आपको यहाँ से उसको ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एग्री के ऊपर क्लिक करना है और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप अपनी लैंग्वेज चूज़ करेंगे, उसके बाद गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके सामने पूरा इंटरफेस खुल के आ चुका है। अब यहाँ पर आपको voter id card को aadhar card ke sath link करने के लिए वोटर रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर सबसे लास्ट वाला जो ऑप्शन है इलेक्ट्रल ऑथेंटिकेशन form 6B, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आपको let start के ऊपर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना होगा। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पर सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करना होगा। ओटीपी मिलने के बाद आपको यहाँ पर ओटीपी डालना है और यहाँ पर वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपके पास ओटीपी नहीं मिलता तो आप उसको रिसेंड भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको पूछा जाएगा कि क्या आपके पास voter id card number है। अगर आपके पास voter id card number है तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो यहाँ पर नो करेंगे और अपना voter id card number find करेंगे। मेरे पास voter id card number है तो यहाँ पर मैं यस करूंगा, उसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक करूंगा। अब यहाँ पर आपको अपना जो voter id card number है वो डालना है और यहाँ से आपको अपना जो स्टेट है वो चूज करना है। Voter id card number डालने के बाद आपको यहाँ पर फेच डिटेल के ऊपर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं we have found this record, आपका जो रिकॉर्ड है वो यहाँ पर सक्सेसफुली शो हो चुका है। तो आपको यहाँ पर प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आपके सामने आपका जो पूरा डेटा है वो शो करेगा, आपको एक बार देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना जो आधार नंबर है वो डालना है। आधार नंबर अगर आपके पास नहीं है तो यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको मिलता है, I am not able to furnish my Aadhaar number because I don't have Aadhaar number. अगर आपके पास आधार नंबर नहीं है तो आप यहाँ पर यस करेंगे और यहाँ पर आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो भी है इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास आधार नंबर है तो हम यहाँ से अनचेक करेंगे और यहाँ पर हमारा जो आधार नंबर है वो डाल देंगे। आधार नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना होगा। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डालना होगा। अगर ईमेल आईडी आपके पास नहीं है तो यहाँ पर कंपलसरी नहीं, अगर ईमेल आईडी नहीं डालते तो भी चलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको आपका जो पैलेस है वो यहाँ पर आपको डाल देना। सारे डिटेल फिल करने के बाद यहाँ पर आपको डन के ऊपर क्लिक करना है। डन करने के बाद यहाँ पर आपका सारा डेटा शो करेगा, आपको एक बार देख लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर कंफर्म कर देना है।
जैसे ही कंफर्म करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली हो चुका है। अब आपका जो voter id card है वो aadhar card ke sath link करने के लिए भेज दिया गया है। यहाँ पर आपको एक रेफरेंस नंबर मिलता है, उस रेफरेंस नंबर को आपको नोट करके रख लेना है क्योंकि आपका जो एप्लीकेशन है वो आप इसी से ट्रैक कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देना है। तो आपका जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। आपका एप्लीकेशन स्टेटस आपको चेक करने के लिए एक्सप्लोर बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर जो आपको रेफरेंस नंबर मिला था उस नंबर को आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर ट्रैक स्टेटस के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो स्टेटस है वो यहाँ पर आपको शो कर दिया जाएगा। सो I hope कि आप सभी को पता चल गया होगा किस तरीके से आपको voter id card को aadhar card ke sath link करना है। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपको उसका आंसर ज़रूर दूंगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस हम डालते रहते हैं। चलिए मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।